आम दोल पर fix deposit कराने वाले लोग अकसर बैंक में FD कराते हैं लेकिन अगर आप long term FD करवाना चाहते हैं तो एक बार post office में निवेश करें post office FD को post office time deposit की नाम से चाना जाता है आपको यहाँ पर 1, 2, 3 और 5 साल तक की FD के option मिल जाएंगे सभी पर अलग-अलग प्यासदरें दी जाती हैं लेकिन 5 साल की tax free FD पर post office अच्छा खासा प्यास दीता है ऐसे scheme में अगर आप पैसा निवेश करें तो यह कुछ सालों में डवल से जादा भी हो सकता है आए आपको बताते हैं कि post office FD की ब्यासदरें क्या हैं लेकिन 5 सालों बाद आपको इस FD को दुबारा से अगले 5 सालों के लिए फिक्स करा दीना है इस तरह आपकी FD का time duration 10 साल का हो जाएगा आए एक example से समझते हैं जैसे 5 लाग की निवेश पर ऐसी मिलेंगे 10,59,181 रुपए जब आप 5 लाग की रकम को post office FD में 5 साल के लिए जमा करेंगे तो post office time deposit calculator की मताबिक 7.5% के हिसाब से आपको रुपएज मिलेंगा इस पर आपको 2,24,974 रुपएज की तौर पर मिलेंगे यानि 5 साल बाद ही रकम 7,24,974 बंका को मिलेंगे लेकिन जब आप इस रकम को दुबारा अगले 5 साल के लिए फिक्स करेंगे तो 7.5% की वियाज की हिसाब से इस पर आपको 3,56,201 रुपएज की तौर पर मिलेंगे 7,24,974 प्लस 3,56,201 रुपएज जोड़ने पर कुल 10,59,175 रुपएज होंगे इस पर आपको मिच्चियोटी पर 10,59,175 रुपएज मिलेंगे